जो अभी भी उसके अंदर हैं और अब इनके एंचेंबर्स कूरे के साथ नीचे खिसकने लगते हैं और जो को जो चैंबर होता है वो एक आदमी के घर की दिवार तोड़कर उसके घर के अंदर आजाता है जो का स्लिपिंग चैंबर अब खुल जाता है और जब जो चेंबर से बाहर निकलता है तो उसे बहुत थकान मैसूस होती है क्योंकि वो 500 साल बाद उठा है जो आपर बैठे आदमी को कहता है क्या हम बेस पर हैं वो आदमी कहता है कौन सा बेस और अब वो जो खोटा कर घर से वार फिंक देता है अब जो यहाँ पर देखता है कि एक दुकान के बाहर लिका है बर्ट फकर्स और यहाँ पर अंदर बहुत सारे बच्चे होते हैं जो अपना बर्थरे सेलिबरेट कर रहे होते हैं और इस शौप के उपर बर्ट फकर्स इसलिए लिखा होता है क्योंकि बच्चे बड़ों को बहुत ज़ादा परिशान करते हैं और इसलिए शौप का नाम जहाँ पर ये बच्चे हैं बटफकर्स रखा गया है लेकिन जो को ये सब काफी अजीब लगता है बाशा पूरी तरीके से खराब हो चुकी है माँबाप बहन बाई हर तरह کی गाली भाशा का एक एहम हिस्सा है और ना ही इस बात पर कोई लड़ता है कि किसीने किसी को गाली दी क्यूंकि समाज अब इसी भाशा का इस्तमाल करता है अब जो को यहाँ पर लगता है कि उस मशीन की वैसे उसे हलोसिनेशन हो रही है इसलिए अब वो एक होस्पिटल जाता है लेकिन होस्पिटल में चारों तरफ गंद क्यों होती है और जब जो पानी पीने के लिए टैप खोलता है जो ब्रवेंडो कमपनी का होता है अब जो इस बात से काफी ज़दा हैरान होता है और वो एक आदमी से पूछता है कि मुझे पीने के लिए रेगुलर वाटर कहां से मिलेगा लेकिन वो आदमी हैरानी से पूछता है पानी और जो कहता है हाँ वो आद्मी कहता है जो toilet में होता है, जो उसे कहता है कि नहीं, मुझे पीने का पानी चाहिए, और वो आद्मी हैं से हस्ता हूँ चला जाता है, लेकिन जो को कुछ भी समझ में नहीं आता है, इसके बाद जो अपने check-up के लिए एक दूसरे doctor के पास जाता है, जो उसे ये बता